नमस्कार दोस्तों, technical MasterJi YouTube channel में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मेरे पास दो मीटर आए हैं जो कि हिमाचल प्रदेश से हैं और इसका ऑनर है संदीप डोगरा जी, जिन्होंने ये मीटर मुझे रिपेयर के लिए भेजे हैं। तो ये रहा उनका एड्रेस और ये डिलीवरी डॉट कॉम से आया है, जो कि काफ़ी आसान होता है। आप घर बैठे इस कुरियर सर्विस से बुक करके अपना पैकेज कहीं भी भेज सकते हैं और इंडियन पोस्टल का भी सहायता आप ले सकते हैं। ठीक है, ये रहा उनका एड्रेस और साइड में है मेरा एड्रेस। तो क्या परेशानी है इस मीटर में और कैसे इसको सही करना है, तो इस वीडियो में हम लोग पूरा जानेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो नए भाई लोग हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बटन दबा दें, ताकि जो भी नया वीडियो मैं अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। और अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई डाउट आपके मन में है जो आप पूछना चाहते हैं, तो आप बेझिझक मुझे कमेंट कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत टाइम लगेगा कमेंट को रिप्लाई करने में, क्योंकि बहुत बिजी अभी चल रहा है टाइम मेरा, तो इसलिए थोड़ा टाइम मैं आपको निकाल के वो कमेंट का जो आंसर होता है मैं देने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो ये रहा दो मीटर। तो पहले अब मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ मीटर का कंडीशन कैसा है और कौन सा वाला मॉडल का ये मीटर है। उसके बाद आप लोगों को पता चलेगा कि इसमें परेशानी क्या है। इसका जो पैकिंग है बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने किया है, जो कि अगर शिपिंग में कोई टक्कर वक्कर लगती है तो ये इसको कुछ नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो चलिए पहले एक को खोल के मैं आपको दिखाता हूँ, उसके बाद दूसरे को हम लोग खोलेंगे। क्योंकि इस टाइप का पैकिंग अगर आप करते हैं फोम वगैरह दे के, तो शिपिंग में जैसे ही आप भेजेंगे उसमें इसके अंदर जो भी पत्र, जैसे ही उसके ऊपर कुछ चीज़ भारी चीज़ अगर गिर जाता है या शिपिंग में कुछ टक्कर वक्कर लगता है, तो इसमें जिसका जो डिस्प्ले हो गया, इसका जो कवर हो गया, वो फटेगा नहीं। ठीक है, तो ये रहा एक मीटर और ये वाला मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। और ये है U G three model, U G four model में इस टाइप का मीटर इस्तेमाल होता है, जो कि बिल्कुल एसी मॉडल है। ठीक है, पल्सर का एसी और डीसी दोनों मॉडल अभी भी चल रहा है। एसी मॉडल पहले वाला जो पल्सर था, जो डी टी एस I model था, यू जी टू के बाद यू जी थ्री से एसी मॉडल शुरू हुआ था यू जी फोर तक। उसके बाद वो डीसी मॉडल उसने बजाज ने लॉन्च करना शुरू कर दिया, जो कि बैटरी ऑपरेटेड है, जिसका हेडलाइट उसको डीसी मॉडल बोलते हैं, बैटरी से जो चलती है। और जो हेडलाइट जैसे ही बाइक आप स्टार्ट करते हैं, डायरेक्ट आर्मेचर से करंट लेके जो हेडलाइट जलती है उसको एसी मॉडल बोलते हैं। तो ये रहा दूसरा मीटर। दूसरा मीटर के अंदर जैसे ही आप देख पा रहे हैं, इसके अंदर डिस्प्ले नहीं है, और पहले वाला के अंदर डिस्प्ले है। तो हम लोग दोनों को खोलेंगे, खोलने के बाद पता करेंगे कौन सा सही हो पाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको खोल के मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके। एक मीटर को खोलेंगे, उसके बाद दूसरे को। लीजिए, पहला वाला मीटर जो मैंने खोल दिया है, अभी इसके अंदर क्या परेशानी है हम लोग देख सकते हैं इसको खोल कर, क्योंकि ये ऑलरेडी खुला हुआ है। ये देखिए, इसमें आप देख सकते हैं, कोई भी इसको देख के बता सकता है कि इसमें किसी ने पहले से रिपेयर करने की कोशिश की है। और ये जो कंपोनेंट है ये मिसिंग है, यहाँ पर भी दो डायोड लगता है वो मिसिंग है, और एक छोटा सा जो टी वी एस डायोड बोलते हैं जिसको, वो भी मिसिंग है। और ये भी जिसका नंबर जो है उसको चेंज किया गया है, ये नंबर इसमें नहीं लगता है, जो एस सी आर transistor बोलते हैं, पावर transistor. और ये जो प्रोसेसर है इसको भी फुटा दिया गया है, मतलब ये फूट गया है, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में प्रोसेसर फूटता नहीं है। किसी ने इसको गलत वोल्टेज या गलत तरीके से इसको हैंडल किया है, जिसकी वजह से ये इसमें इतना बड़ा छेद हो गया है। मतलब ये मीटर बेकार हो चुका है, इसमें कोई कुछ नहीं बचा है अभी, ठीक है। तो इसमें ये सही नहीं हो पाएगा, किसी भी हाल में ये सही नहीं हो पाएगा। लेकिन इसका जो डिस्प्ले है हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। जो दूसरे वाला मीटर है उसमें डिस्प्ले नहीं है, तो पहले देख लेते हैं उसका पीसीबी का कंडीशन क्या है। अगर पीसीबी सही होता है, उसके अंदर अगर प्रोसेसर सही होता है, तो किसी भी कंडीशन में मीटर हो मैं उसको सही करके आपको दूंगा, ठीक है। अगर प्रोसेसर ख़राब हो चुका है तो उसमें कुछ करने की और बाकी नहीं रहता है, क्योंकि वही दिमाग होता है उसका, अगर वो ख़राब हो जाता है तो वो अवेलेबल नहीं होता है। तो चलिए इसको भी खोल लेते हैं। खोलने के बाद हम लोग देखते हैं इसके अंदर जो पीसीबी है इसमें क्या परेशानी है और कुछ है या नहीं है। क्योंकि उन्होंने, जो संदीप जी ने मुझे बहुत रिक्वेस्ट किया था कि आप सर एक मीटर मुझे बना के दीजिए, मुझे ज़रूरत है। मैं बोला ठीक है आप भेज दीजिए, मैं देखूंगा। तो ये देखिए इसका जो डिस्प्ले है इसको किसी ने उखाड़ के ले लिया है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे, क्यों मैं बोल रहा हूँ कि उखाड़ के इसको निकाला गया है। अब पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसका जो पीसीबी का बैक साइड है। आप देख सकते हैं जो डायल है उसको काटा गया है आरी से। पहले वाले को भी तो गर्म कोई छुरी हो गया या आपका कोई नाइफ हो गया, इससे काटा गया था, और इसको भी आरी से काटा गया है, फिर से इसको ज्वाइंट किया गया है। भाई आसानी से आप खोल सकते हैं डिस्प्ले, तो डिस्प्ले को खोल के ये सब कीजिए, कोई परेशानी नहीं है। इसको काट के क्यों बेकार कर रहे हैं, क्योंकि बाद में यही चीज़ आपके काम में भी आ सकता है। ये देखिए डिस्प्ले का लेग अभी भी यहाँ पर छूट गया है, मतलब जी जो भाई ने इसको निकाला है वो भी ठीक से नहीं निकाल पाया। इसका जो डिस्प्ले का लेग है वो टूट कर यहाँ पर अटक गया है, मतलब वो डिस्प्ले भी बेकार हो चुका है। जिन्होंने इस डिस्प्ले को खोला है वो डिस्प्ले किसी काम का नहीं होगा, क्योंकि वो तो लेग टूटा हुआ है। और इसका डायल के काट कर भी इसको अलाइनमेंट करने की कोशिश की गई है। अभी हम थोड़ा पीसीबी को देखेंगे, इस पीसीबी में क्या परेशानी है। पीसीबी मुझे लग रहा है प्रोसेसर इसका सही है, क्योंकि ज़्यादा कुछ छेड़खानी इसमें किया नहीं गया है। जैसे पहले वाले में आपने आपको मैंने दिखाया था, अभी फिर से आपको दिखा दे रहा हूँ दोनों में क्या परेशानी है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको भी छेड़खानी की गई है, लेकिन प्रोसेसर के ऊपर कोई छेड़खानी नहीं है, तो इसको हम लोग सही करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पहले वाले मीटर बेकार है, ये बेकार है। इसका डिस्प्ले हम लोग ले लेंगे, लेके यहाँ पर लगा के टेस्ट करेंगे। तो पहले पीसीबी को सही करते हैं। तो पहले मैं चेक करके आपको दिखा देता हूँ क्या-क्या चीज़ इसमें शॉर्टेज है और क्या-क्या चीज़ इसमें सही है। तो मीटर को कंटिन्यूटी में डालेंगे, उसके बाद हम लोग एक-एक चीज़ को चेक करेंगे, क्योंकि पहले भी मैंने जो वीडियो बनाया है उसमें भी चेकिंग का प्रोसेस मैंने बता चुका हूँ, कौन सा कंपोनेंट को कैसे चेक करना है। तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ मैं बताऊँगा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी वीडियो है, तो आप लोग देखिए। ये भी ख़राब हो चुका है, क्योंकि ये इसके जो दो, दो पोल है उसमें 500 के आसपास और एक पोल में 300 के आसपास रेजिस्टेंस बनना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं ये कांस्टेंट नहीं दिखा रहा है, मतलब ये कट चुका है। 14,000 के आसपास ये आ रहा है रेजिस्टेंस इसका, ये ख़राब हो चुका है, क्योंकि ये नंबर भी इसका गलत है, गलत नंबर इसमें डाला गया है और इस, इसके वजह से ये कट चुका है। ये B C P fifty six है, जो कि लो पावर transistor बोलते हैं जिसको, N P N B J T bipolar junction diode इसके अंदर रहता है, जो गेट है इसका। तो ये भी कटा हुआ है, 500 के आसपास रीडिंग आना चाहिए और एक में 400 के आसपास, तो ये भी ख़राब है। और एक चीज़ आपको इस टाइप का मीटर में मिलेगा, नया मीटर में आपको नहीं मिलेगा, ये hex inverter IC है, जो फास्ट स्विचिंग के लिए बनाया जाता है, जो स्विचिंग मोड को ऑन करती है, ऑफ करती है इसको, जैसे कि मोटर को चलाने के लिए, ठीक है, आपका जो सेंसर वगैरह हो गया उसको चलाने के लिए ये फास्ट स्विचिंग का जो आईसी है, hex inverter IC इसको बोलते हैं, ये भी ख़राब हो चुका है, क्योंकि इसका कंटिन्यूटी भी ये गलत दिखा रहा है। अगर ये ख़राब हो जाएगा तो आपका नीडल काम नहीं करेगा, आपका जो सेंसर हो गया वो भी काम नहीं करेगा। और यहाँ पर एक टीवीएस, जिसको बोलते हैं टीवीएस डायोड, वो भी ख़राब हो चुका है, मतलब वो नहीं है यहाँ पर, मिसिंग है। आप देख सकते हैं बड़ा सा ब्लैक सा डायोड लगता है इसमें, जिसको टीवीएस डायोड बोलते हैं, वो भी इसमें मिसिंग है। तो चलिए स्पेयर कुछ निकाल लेते हैं, उसके बाद इसको फिट करके मैं आपको फिर से इसको दिखाऊंगा कि ये सही हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। तो स्पेयर निकालने के लिए थोड़ा टाइम मैं आपसे लूँगा, क्योंकि ये देख के इसको निकालना पड़ता है, और अगर आप गलत आप लगा देते हैं या गलत कंपोनेंट कोई उसमें डाल देते हैं तो कंपोनेंट तो जाएगा ही जाएगा, ख़राब हो जाएगा। और दूसरा क्या हुआ, क्या होगा कि आपका जो पीसीबी के अंदर कुछ कंपोनेंट अगर बचा होगा, सही होगा, वो उसको भी ले डूबेगा, ठीक है। तो जो कंपोनेंट है अगर कोई इक्विवेलेंट आप लगा रहे हैं तो उसका पिन आउट, उसका वोल्टेज का जो ड्रॉप वोल्टेज कितना है वो भी आप चेक करना चाहिए, कितना वोल्टेज में ऑपरेट करता है, कितना डिग्री सेल्सियस में वो हीट झेल सकता है, ये सब चीज़ को आपको चेक करके लगाना है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे जो नंबर है इसका, मैं नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्योंकि कैमरे पे फोकस कर पाना ज़्यादा मुश्किल रहता है।
एक एक चीज़ को। तो जो नंबर है, जो नंबर आपको मिलेगा सेवन फाइव ज़ीरो क्यू एक नंबर है, T four two zero, T S four two zero four एक नंबर है, ऐसा नंबर रहता है इसमें, जो कि सेम है इसके साथ। जो नंबर अभी लगा है वो गलत नंबर है, वो एक रेगुलेटिंग वोल्टेज transistor है, तो ये अलग चीज़ है और ये अलग चीज़ है। ये थायरिस्टर इसमें लगा होता है जिसको एस सी आर भी बोलते हैं, ठीक है। अभी B C P fifty six पे हम लगाएंगे, क्योंकि ये अगर आप नहीं डालते हैं तो जो प्रोसेसर है उसको ये स्विचिंग नहीं करेगा, ऑन नहीं करेगा अगर ये ख़राब हो जाएगा तो। तो यहाँ पर भी मैं एक निकाल लेता हूँ यहाँ से, क्योंकि ये सारे जो कंपोनेंट है वो स्ट्रिप में आते हैं। आप स्ट्रिप से निकाल कर आप रखते हैं तो स्ट्रिप में इसको डाल के रखिए ताकि आपको बाद में परेशानी ना हो। नहीं तो आपके पास होगा कंपोनेंट, नहीं तो आप ढूंढते रह जाओगे कि हाँ कंपोनेंट था लेकिन कहाँ है। तो इस सबको आसान मतलब एक आर में आपको रखना पड़ेगा, जो कि आपको ढूंढने में आसानी होगी। तो हो गया कंपोनेंट मैंने निकाल लिया है। अभी आप देख सकते हैं, मैं एक एक कंपोनेंट आपको दिखा देता हूँ क्या क्या चीज़ इसमें रिप्लेस करना है। तो तीनों कंपोनेंट हम रिप्लेस करेंगे और दो चार रजिस्टर भी इसमें फूटा हुआ है, मैं दिखाऊँ दिखाऊंगा आपको कौन सा वाला रजिस्टर है, उसको भी हम लोग रिप्लेस करेंगे। ये रहा टी वी एस डायोड, क्योंकि टी वी एस डायोड के ऊपर मैंने कोई भी वीडियो में नहीं दिखाया था। ये ज़्यादातर ख़राब नहीं होते हैं, अगर आप छेड़खानी करेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, आप भाई लोग भी देखे होंगे, एक बड़ा वाला डायोड रहता है जो पॉजिटिव और नेगेटिव को बैलेंस करने के लिए लगा होता है। एक पोल पॉजिटिव में रहता है, जो एनोड है वो पॉजिटिव में रहता है, जो कैथोड है वो नेगेटिव में रहता है। तो ये है hex inverter आईसी, जिसके बारे में मैं बोल रहा था। और कुछ लोग इसको मोटर ड्राइवर ही बोलते हैं, क्योंकि मोटर में लगता है डीसी मोटर को ड्राइव करने के लिए, तो इसलिए इसको मोटर ड्राइवर ऐसे ही बोलते हैं। A C zero four, A C zero one, A C zero two इसका नंबर रहता है। ये सारे सेम होते हैं, ठीक है। तो इसको भी हम लोग चेंज करना पड़ेगा हम लोगों को, क्योंकि ये भी ख़राब हो चुका है। मतलब इसको गलत तरीके से हैंडल करने से ये परेशानी रहती है कि इसका जो ये कंपोनेंट है ये ख़राब होता है। अगर उससे ज़्यादा आप कुछ इसके साथ छेड़खानी करते हैं तो जो प्रोसेसर है वो कट जाता है और उसके बाद ये मीटर आपका बिल्कुल डेड, मतलब इसके साथ आप कुछ भी कर नहीं सकते हैं, या रिपेयरेबल नहीं होगा तब, ठीक है। क्योंकि इस टाइप का मीटर आप हर बार रिपेयर कर सकते हैं, ये एक इजी प्रोसेस है। अभी का जो बोर्ड आ रहा है वो थोड़ा दिक्कत वाला है, क्योंकि उसमें एक ही आईसी में सब कुछ इनबिल्ट है, जैसे कि hex inverter आईसी हो गया, ये थायरिस्टर हो गया, ये बीसीपी 56 हो गया, ये सब उसके अंदर रहता है एक ही आईसी के अंदर। लेकिन पहले वाला जो मीटर था इसको अलग-अलग डिवीज़न करके अलग-अलग सेक्शन के अनुसार इसको दिया गया है। जैसे ये स्विचिंग के लिए, आईसी स्विचिंग के लिए, अभी का जो आईसी आ रहा है, प्रोसेसर आ रहा है, वो ऑटोमेटिक स्विच होता है, ठीक है। और ये हो गया थायरिस्टर, इसको हम यहाँ बिठाएंगे। ये हो गया hex inverter आईसी, इसको हम यहाँ बिठाएंगे।
चलिए इसको मैं एक बार पहले जो पुराना वाला है उसको निकाल लेता हूँ, उसके बाद आपको नया लगा के मैं इसको चालू करके आपको दिखाता हूँ। तो पहले निकालने के लिए आपको थोड़ा मतलब वो जो पुराना वाला आयरन होता है, जो जनरल सोल्डरिंग आयरन होता है, उसके हिसाब से भी आप उसको निकाल सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा आपको कुशल होना चाहिए, हाथ आपका फ्री होना चाहिए। अगर ज़्यादा देर आप उसको टिप को लगा कर रखेंगे, जो ट्रैक होता है वो उखड़ जाएगा। तो ये थोड़ा जल्दी में आपको करना पड़ेगा, नहीं तो आपके पास अगर हॉट एयर गन है तो इसके, उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादा हीट आप अगर अप्लाई करते हैं तो बोर्ड जल जाएगा और कंपोनेंट भी ख़राब हो सकता है। ये निकल गया B C P fifty six. अभी हम लोग जो एस है उसको भी निकाल लेते हैं, उसके बाद मैं आपको फिट करके ये सारे चीज़ जो होता है इसको फिट करके मैं आपको दिखाऊंगा। और कुछ ट्रैक भी इसमें जला हुआ है, उसको भी हम लोग जंपर मारेंगे। जंपर मारने के बाद उसको सीलेंट दे के सील करेंगे ताकि नया जैसा ये मीटर बन पाए, आगे कोई परेशानी ना हो। क्योंकि ये बहुत दूर से भेजे हैं भाई ने, तो मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि उनको अच्छी तरीके से सही करके चेक करके एक एक चीज़ को चेक करके उस उनको भेजूं ताकि उनको आगे कोई परेशानी ना हो। ये मैंने इसको फिट कर लिया है, देख सकते हैं आप, ये तीनों चारों चीज़ फिट हो गया है। और एक रजिस्टर भी इसमें मैंने बोला था जो रजिस्टर है फोर सेवन टू का, ये हो गया। इसको भी मैंने रिप्लेस किया है और इसका जो ट्रैक है वो भी टूटा हुआ था तो इसको भी मैंने रिप्लेस कर दिया है, ठीक है। तो अभी हम इसको पावर दे के टेस्ट कर लेंगे कि बोर्ड सही हुआ कि नहीं हुआ है। बोर्ड सही होने के बाद हम लोग इसमें डिस्प्ले का इंस्टॉल करेंगे। और बहुत कुछ चीज़ इस वीडियो में है जो आपको देखना चाहिए ताकि आप भी देख सके कि ऐसा भी काम हो सकता है, बना सकते हैं आप भी। क्योंकि इस टाइप का जो काम किसी ने इस पर किया था, बहुत बुरी तरीके से इसको डैमेज किया था। दोनों मीटर डैमेज है, एक तो पूरा डैमेज है, लेकिन इसमें मुझे होप दिखाई दिया था, इसलिए मैं भाई को बोला कि आप भेज सकते हो, ये बन सकता है। और ये एलईडी भी, कुछ एलईडी भी इसमें मतलब उसका जो एलईडी का जो चीट रहता है वो निकला हुआ है, शायद इसको गर्म करके निकालने की कोशिश किया गया था, जिसके वजह से इसका ऊपरी भाग जो है वो उखड़ के बाहर निकल गया। ये इसको मैं बाद में चेंज कर लूँगा, पहले इसको हम लोग पावर दे के टेस्ट कर लेते हैं ताकि पता चले कि सही हुआ कि नहीं हुआ है। उसके बाद हम लोग डिस्प्ले का इंस्टॉल करेंगे। ये रहा पावर जैक, इसमें हम लोग पावर दे के चेक करते हैं। तो चलिए इसमें पावर देते हैं, और बिना पावर दिए मतलब बिना नीडल इंस्टॉल किए आप लोगों को पता नहीं लगेगा। मुझे तो साउंड मिल जाएगी, मोटर की चलने की आवाज़ आ जाएगी, आपको शायद नहीं आ पाएगी, इसलिए मुझे ये नीडल भी इंस्टॉल करना पड़ेगा ताकि आप लोगों को भी पता चले कि ये बोर्ड जो नीडल है, नीडल भी काम कर रही है। क्योंकि इस बोर्ड में क्या होता है, कभी-कभी डिस्प्ले तो ऑन हो जाती है, सब ऑन हो जाती है, लेकिन जो नीडल सेक्शन है वो काम नहीं करता है, नीडल अप एंड डाउन नहीं होता है।
तो लीजिए, इसमें सारे एलईडी ग्लो कर रही है डिस्प्ले का, और सुई के नीचे जो एलईडी है ग्लो कर रही है, और निडल भी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। और आरपीएम मीटर और रिजर्व के लिए जो एलईडी है, आरपीएम एलईडी और रिजर्व एलईडी आप बोल सकते हैं ug3 ug4 में, वो भी ग्लो कर रही है, जो रेड कलर में आपको दिखाई दे रही है। तो फिर से मैं आपको पावर दे के दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल सही हो चुका है बोर्ड। तो बोर्ड सही नहीं से सही होने से भी हम लोगों को एक डाउट मन में रहता है कि जब तक डिस्प्ले डिस्प्ले इसमें इंस्टॉल ना हो तब तक मीटर सही हुआ है या नहीं हुआ ये पता नहीं चलता है, क्योंकि हाफ डिजिट का प्रॉब्लम भी होता है और डिस्प्ले में डिजिट नहीं आती है कभी-कभी। तो जब तक डिस्प्ले इंस्टॉल ना किया जाए तब तक ये पता नहीं चलेगा। तो इसको खोली, पहले मैंने डिसोल्डर कर दिया है और इसको खोल लेते हैं। उसके बाद इसी को हम लोग यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पर पीसीबी को भी मैं आपको दिखा दूंगा, जो पहले वाला पीसीबी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस बुरी तरीके से इसको काटा गया है, गरम कर करके इसको मेल्ट कर करके काटा गया है। भाई आसानी से डिस्प्ले खुल जाएगा, ऐसा मत करिए। ये आपको अच्छा लगता है ये चीज़ करने में, भद्दा सा दिखाई देगा, ये अच्छा लगता है। इसको भी काटा गया है, आप देख सकते हैं। ये जो उंगली जिस साइड में है इसको काट कर इसका जो फिन्स है, तीनों फिन्स, एक दो तीनों फिन्स जो राइट लाइट को रिफ्लेक्ट करती है डिस्प्ले की तरफ, इसको भी काट दिया गया है, गर्म करके उसको मेल्ट करके। नहीं हो पा रहा है छोड़ दीजिए, वो अलग बात है। ऐसे का, ऐसे काट के उसको भद्दा मत कीजिए, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉनिक्स का रूल नहीं है कि नहीं बन पाया तो उसको बुरी तरीके से काट छाट के उसको निकाल लो, तोड़ दो, ऐसा तो नहीं है। नहीं हो पाया छोड़ दो, वो अलग बात है, क्योंकि वही चीज़ आपको बाद में काम में आ सकती है, जैसा यहाँ पर काम में आ रहा है। भाई के पास दो मीटर था, मैंने बोला एक मीटर आपका बन जाएगा, तो यही डिस्प्ले उनका अभी काम में आया। तो ऐसा मत करिए। और इसको यहाँ पर जॉइंट करना पड़ेगा, अलाइनमेंट करके जॉइंट करना पड़ेगा, क्योंकि इसको बढ़ा के इसको जॉइंट किया गया था ताकि डिस्प्ले आसानी से फिट हो, हो जाए। किसी ने इसको किया था उस टाइप के, तो हम लोगों को इसको अच्छी तरीके से काट के यहाँ पर बिठाना पड़ेगा। ये रहा पीसीबी जो बिल्कुल डेड है, इसके साथ आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसका प्रोसेसर ऑलरेडी फूटा हुआ है। तो चलिए मैं इसको यहाँ पर फिट करके पहले देख लेता हूँ कितना मुझे काटना है, यहाँ पर कितना गैप चाहिए मुझे। ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक प्रोसेसर के आसपास इस रहना चाहिए, आधा प्रोसेसर बाहर रहेगा आधा अंदर रहेगा। यहाँ पर देखिए आप अलाइनमेंट आ नहीं रहा है, क्योंकि अगर ये जो मेल्टिंग सरफेस है इसको मैंने स्मूथ अगर नहीं किया तो सुई वहाँ पर अटक सकती है, आप देख सकते हैं। तो इतना करीब से हमको इसको वेल्डिंग करना पड़ेगा, जो कि मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए मैंने वेल्ड कर दिया है इसको, और ये बिल्कुल फर्स्ट क्लास दिख भी रहा है और स्ट्रॉन्ग भी है, कोई दिक्कत नहीं है। डिस्प्ले भी इसमें इंस्टॉल ऑलरेडी था, तो अब दोनों को ज्वाइंट करना था मुझे, और ज्वाइंट मैंने कर दिया है।
और कुछ जगह पर जो काटा हुआ सरफेस है उसको भी मुझे प्लास्टिक से जॉइंट करना पड़ेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, जो गैप्स जहाँ पर मेरा उंगली है वो गैप्स नहीं रहना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा उठा हुआ उभरा हुआ सरफेस रहता है इसमें, ताकि लाइट जो है वो परफेक्टली डिस्प्ले के डायल के नीचे रहे और परफेक्टली ऊपर की तरफ उसका जो बीम है वो ऊपर की तरफ फैल सके। यहाँ पर भी जॉइंट करना पड़ेगा। तो चलिए इसको जॉइंट करते हैं। उसके बाद फाइनली उसको एक एक चीज़ को टेस्ट करेंगे, आरपीएम को टेस्ट करेंगे, स्पीडो को टेस्ट करेंगे, speedo meter जो है रीडिंग काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये डायल भी आप देख सकते हैं, इसको भी गर्म करके किसी ने इसका जो होल है इसको बड़ा किया है, क्योंकि ये तो फिट नहीं आया आया अलाइनमेंट के लिए। ये लोग क्या करते हैं कि इसको गर्म कर दो बस उसको घुसा दो ऐसे ही, ऐसा नहीं होता है। ये चीज़ मुझे बहुत बुरा लगा। तो आगे से मैं इस टाइप का मीटर का काम नहीं करूँगा, क्योंकि इसमें काफ़ी टाइम देना पड़ता है। मीटर का सर्किट मैंने सही कर दिया वो अलग बात है, सर्किट किसी केस में फिट हो गया और ये मीटर चला गया, लेकिन इसको ठीक करने में काफ़ी टाइम लगता है। वेल्डिंग वगैरह करो, उसको सेट करने के लिए जो अलाइनमेंट हॉल रहता है उसको सही करना, इसमें काफ़ी टाइम लगता है। देख सकते हैं आप, दोनों उंगली में मैंने जो छेद के अंदर दिया था। तो ये मेल्टिंग वाला जो था उसको हम लोग नहीं इस्तेमाल करेंगे, हम लोग जो अच्छा है सही था जो डायल उसी का इस्तेमाल करेंगे। और डिफ्यूज़र भी इसमें नहीं है, आप देख सकते हैं जो आरपीएम का एलईडी ग्लो करता है उसका डिफ्यूज़र नहीं है, और पुराने वाला डायल से हम लोग डिफ्यूज़र लेके इसमें इंस्टॉल करेंगे। ये देखिए बिल्कुल ये अच्छी तरीके से सेंटर हो गया, क्योंकि सेंटर नहीं होने से सुई भी ठीक से काम नहीं करेगी और कभी फंस सकती है। जब बाइक अब चलाएंगे तो इसके अंदर ये फंस सकती है। ये देखिए बिल्कुल सेंटर में आ गया है ये, तो इसको हम लोग फिट कर लेते हैं। फिट करने के बाद फाइनली हम इसको टेस्ट कर लेंगे, एक एक चीज़ को हम लोग टेस्ट कर लेंगे। और ये चीज़ को भी मुझे पैच करना पड़ेगा, मतलब रिपेयर करना पड़ेगा। ये कैपेसिटर दिखना नहीं चाहिए, नहीं तो लाइट रिफ्लेक्शन नहीं होगा। वहाँ पर से वहाँ पर से भी किसी ने उसको काट के बाहर निकाल दिया है। तो चलिए फाइनली उसको मैंने कर दिया है, आप देख सकते हैं इसको पैच कर दिया है। यहाँ पर भी एक फिंस नहीं था, फिंस भी मैंने प्लास्टिक काट के उसमें वेल्ड कर दिया है, बना दिया है। तो ये रेडी है फाइनली डिस्प्ले में इंस्टॉल करने के लिए। तो चलिए इस इंस्टॉल करने से पहले एक चीज़ मैं इसको ऊपर अप्लाई करूँगा जो कि वेदर कोट है, और आपका जर्क से या मॉइस्चर से इसको बचाएगा पीसीबी को, कोई भी कंपोनेंट गर्म होके उखड़ेगा नहीं या पानी जाने से कोई परेशानी नहीं होगी आगे। ठीक है, तो पहले हम लोग प्रोसेसर के ऊपर इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद पूरे बोर्ड को हम लोग लैमिनेट करेंगे इससे। ये लिक्विड प्लास्टिक होता है, सूख जाने के बाद एक प्लास्टिक का लेयर कंपोनेंट के ऊपर चढ़ा हुआ रहता है जो कि पानी से बचाएगा और मॉइस्चर से बचाएगा। ये देखिए मैंने चारों तरफ लगा दिया है ये जो पेस्ट है, अभी ये पानी से बचाएगा और शॉर्ट सर्किट से भी बचाएगा। अब इसको डिस्प्ले को लगाएंगे, लगाने के बाद हम लोग इसको टेस्ट करेंगे।
तो चलिए इसको पहले इंस्टॉल कर लेते हैं। और डिस्प्ले जब लगाएं आप, ज़्यादा प्रेस करके उसको मत बिठाइए, आप पहले देखिए लेग सब सेंटर में है कि नहीं है। अगर आप प्रेस कर देते हैं तो डिस्प्ले टूट जाएगी। ये देखिए मैंने जो भी ट्रैक था, कटा हुआ ट्रैक, उसको जोड़ के उसके ऊपर सीलेंट लगा दिया ताकि वो अंदर सही सलामत टिका रहे और पानी जाने से या शॉर्ट सर्किट उसमें ना हो। इसको भी मैंने जो उभरा हुआ सरफेस था, जो रफ था, उसको भी स्मूथ कर दिया है। अभी हम लोग इसको बॉक्स के अंदर फिट करेंगे और डायरेक्टली उसको टेस्ट करेंगे, क्योंकि बॉक्स के अंदर फिट होने से अच्छे तरीके से जो टेस्टिंग वगैरह है वो हो सकती है और ये फाइनल भी हो जाएगा, क्योंकि एक ही बार टेस्ट करने से दोबारा मुझे टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए इसको पहले फिट कर लेते हैं। ये देखिए इसका जो सेंटर है ये बिल्कुल सेंटर में आ गया है और ये डायल भी देख सकते हैं आप, बिल्कुल सेंटर में आ गया है। तो अभी फाइनली इसको टेस्ट करने का बाकी है, क्योंकि टेस्ट करने के बाद पता चलेगा कि ये ऑल फंक्शन इसमें काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। क्योंकि सभी फंक्शन टेस्ट करने के बाद मेरे पास जो भी मीटर आता है एक एक चीज़ में टेस्ट करके उसके बाद भेजता हूँ, क्योंकि दोबारा आप मुझे भेज नहीं सकते हैं, क्योंकि उसमें खर्चा ज़्यादा है आपका कुरियर का या आपका पोस्टल का। इसलिए ये देखिए आरपीएम जो डिफ्यूज़र था वो पुराने वाले से मैंने खोल के यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया है। और एक प्लास्टिक यहाँ पर लगा हुआ है, क्योंकि ये जो कवर है ये आफ्टर मार्केट है, भाई ने शायद चेंज किया होगा, फट गया होगा कवर, तो इसका जो ग्लास है वो चेंज किया भाई ने। तो इसके ऊपर जो प्लास्टिक है उसको आप निकाल दीजिए, क्योंकि ज़्यादा दिन अगर प्लास्टिक रहेगा तो ये बाद में आप अगर निकालेंगे तो आसानी से उठेगा नहीं और पैच जैसा दिखाई देगा, जो कि प्लास्टिक के साथ पेस्ट हो जाएगा धूप में। जब आप गाड़ी खड़ी करेंगे ये प्लास्टिक ख़राब हो जाएगा और तब अब ये आसानी से उठेगा नहीं, तो इसको उठा दीजिए। नीचे मैं प्लास्टिक को उखाड़ दिया हूँ और मीटर भी देख सकते हैं आप, बिल्कुल काम कर रहा है। ठीक है, अभी हम एक एक चीज़ टेस्ट करेंगे। ये देख सकते हैं आप 0.4 है ट्रिप का, वन का, ये ट्रिप का आप देख सकते हैं जीरो जीरो है। तो ट्रिप टू में हम लोग टेस्ट करेंगे कि इसका जो किलोमीटर है वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो आप गौर फरमाइए, देखिए आप गौर से, मैं इसको रीडिंग उठा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये अच्छी तरीके से काम कर रहा है और रीडिंग काम कर रही है, यानी इसका जो रीडिंग का सेक्शन है वह बिल्कुल सही है। ये देखिए कुछ जो जीरो पॉइंट समथिंग किलोमीटर में इसमें दौड़ा के आपको दिखा दे रहा हूँ। अभी हम न्यूट्रल का लाइट को टेस्ट करेंगे और जो इंडिकेटर्स है उसको हम लोग एक एक करके जो एलईडी रहता है जो ख़राब था, उखड़ा हुआ था, उसको मैंने लगाया है। तो एक एक चीज़ को फंक्शन को हम लोग टेस्ट करेंगे। उसके बाद जो आरपीएम का निडल होता है उसको भी टेस्ट करेंगे। उसके बाद पेट्रोल का भी मैं आपको दिखाऊंगा सिग्नल कि पेट्रोल का सेक्शन में ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये हो गया न्यूट्रल का, आप देख सकते हैं न्यूट्रल लाइट अच्छी तरीके से ग्लो कर रही है। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखेंगे पार्किंग पार्किंग के लिए जो एलईडी रहता है, जब आप पार्किंग लाइट ऑन करते हो, इंडिकेटर्स काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये देख सकते हैं। आरपीएम का भी काम कर रहा है। आरपीएम का जो एलईडी है, जो पेट्रोल कम होने पे भी दिखाता है, हाई आरपीएम होने पे भी ये ग्लो करती है। ये हो गया हेड डिपर और साइड स्टैंड का, ये भी काम कर रहा है अच्छी तरीके से। तो ये सारे जो इंडिकेटर्स है ये काम कर रहे हैं। और डिस्प्ले का लाइट का ये ऐसी मॉडल है, क्योंकि ये स्टार्ट होने पे काम करेगी, क्योंकि पहले मैंने आपको मीटर चला के दिखा दिया था, डिस्प्ले लाइट ओके था। ये देख सकते हैं आप। ये आरपीएम का निडल है, निडल भी अच्छी तरीके से काम कर रही है, क्योंकि कई कई मीटर में मीटर सही हो जाने के बाद भी आरपीएम निडल बंद रहता है। जब आप बाइक में फिट करते हैं तब आपको पता चलेगा कि हाँ आरपीएम निडल तो नहीं उठ रहा है, काम नहीं कर रहा है। तो ये यहाँ पर बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है, सारे फंक्शन इसमें ओके है, आप देख सकते हैं। और एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ डिस्प्ले का। ये देखिए डिस्प्ले लाइट ग्लो कर रही है, मीटर भी दिखा रहा है, और पेट्रोल का सिग्नल आप देखिए, मैंने फुल करके आपको दिखा दिया है पेट्रोल का सिग्नल। यहाँ पर जो लाइट ग्लो कर रही थी आरपीएम और रिजर्व के लिए जो सिग्नल था, एलईडी ग्लो कर रही थी, वो भी बंद हो चुका है। और ट्रिप वन ट्रिप टू में आप देख सकते हैं इतना किलोमीटर ये मैंने टेबल के ऊपर इसको रन कर दिया। तो तो बस इस वीडियो में इतना ही जानकारी मेरे पास थी जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अगली बार आपसे फिर मिलूंगा किसी एक नए इशू के साथ, किसी एक नए वीडियो के साथ। उस टाइम के लिए आपसे विदा चाहता हूँ। नमस्ते।
Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.